भारतीय महाकाव्य काल के रूप में भारतीय जो इंडियन एपिक एरा है, जो इंडियन एपिक एरा है, इस एपिक एरा में मुख्यतः दो महत्वपूर्ण ग्रंथ आते हैं जो भारत के दोनों महाकाव्य माने जाते हैं। इनमें से प्रथम रामायण, दूसरा महाभारत माना जाता है। महाभारत को ग्रंथराज भी कहते हैं या विश्व का सबसे महान ग्रंथ माना जाता है, विश्व का सबसे बड़ा ग्रंथ माना जाता है महाभारत। तो महाभारत इसे ग्रंथराज और विश्व का सबसे बड़ा ग्रंथ भी माना जाता है महाभारत को। जहाँ तक रामायण और महाभारत के कालखंड की बात है तो यद्यपि इस संदर्भ में बहुत स्पष्ट रूप से तो यह नहीं कहा जा सकता कि रामायण और महाभारत का मुख्यतः कालखंड कब रहा है, या जो जिस काल की बातें इसमें की गई हैं हम उसे जनरली महाकाव्यकालीन संस्कृति के रूप में देखते हैं, क्योंकि यह महाकाव्य है तो इसमें उल्लिखित जो भी बातें की गई हैं, जो भी इतिहास और संस्कृति का इसमें डिस्क्रिप्शन हुआ है, उसके आधार पर हम इसे मानते हैं कि यह एक महाकाव्य एपिक एरा है। यह आ, एपिक एरा के बारे में बताता है। यह एक प्रकार के महाकाव्यकालीन कल्चर, उसकी सोसाइटी, उसके रिलीजियस सिचुएशन आज के बारे में जानकारी देता है। तो कुल मिला के हम मानते हैं कि यही महाकाव्य। लेकिन हम यह बताना <clears throat> अभी भी मुश्किल है कि वास्तव में महाकाव्य काल का वास्तविक समय क्या है, क्योंकि जो महाकाव्य काल है अगर उसके हम उसके हम जो सांस्कृतिक जीवन है, जो उनका कल्चरल लाइफ है, जो जो कल्चरल सेगमेंट है, उसका जीवन शैली अगर देखें और उनका टेक्निकल एस्पेक्ट देखें तो वह जो शैली है या जीवन जीने की जो परंपरा पद्धति है, ट्रेडिशन ऑफ लाइफ है, वे ऑफ लाइफ है एंड the dwelling pattern है, जो उनके जीवन की रहन सहन की पद्धति है, अगर उसे देखें हम मानते हैं कि इसमें जो बातें कही गई हैं यह उत्तर वैदिक काल के संदर्भ में रही होंगी। यद्यपि यहाँ भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम यह भी है कि अगर हम ऐतिहासिक स्रोत पे जाएं, अगर हम महाभारत और रामायण को मान लीजिए उत्तर वैदिक काल का मान लें और हम वैदिक काल को प्राय भारतीय इतिहास में मानते हैं कि यह समय जो है लगभग 1500 ईसा पूर्व के बाद का कालखंड है। अगर 1500 से <clears throat> 1000 का जो समय है, 1000 बीसी, 1500 बीसी से लेकर 1000 बीसी तक का जो समय है, उसे अगर हम वैदिक काल के रूप में जानते हैं और हम उत्तर वैदिक काल को बेसिकली 1000 ईसा पूर्व से माने, कुछ लोग 1200 ईसा पूर्व तक भी मानते हैं। अगर मान लीजिए मोटे तौर पे 1000 या 1200 ईसा पूर्व तक हम इसकी एंटिक्विटी को मान लें, प्राचीनता को मान लें, तो यहाँ सबसे बड़ा समस्या यह है <clears throat> कि महाभारत के जो युद्ध की तिथि है, अगर ऐतिहासिक दृष्टि से देखा जाए तो महाभारत युद्ध की तिथि जो अभिलेखों में स्पष्ट रूप से मिलती है वह पहली बार हमको मिलती है पुलकेशिन द्वितीय के पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में। पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में महाभारत युद्ध की तिथि महाभारत युद्ध की तिथि 3101 ईसा पूर्व मिलती है।
ठीक है, <clears throat> इकतीस सौ एक ईसा पूर्व महाभारत युद्ध की तिथि मिल रही है। तो ऐहोल अभिलेख में, ऐहोल अभिलेख जिसे, जिसे इसके रचयिता रविकीर्ति ने प्रशस्त ग्रंथ कहा है, जिसे इसके रचयिता रविकीर्ति ने इसे प्रशस्त ग्रंथ कहा है और इस प्रशस्त ग्रंथ के बारे में वो कहता है, ठीक है, ये कहता है कि मैंने इस ग्रंथ को लिखकर, मैंने इस ग्रंथ को लिखकर अपना नाम इतिहास में वैसे ही अमर कर लिया है जैसे कि कालिदास और भारवी का नाम है। यही एकमात्र भारतीय इतिहास का अभिलेख है जिसमें कालिदास का नाम किसी अभिलेख में मिलता है। तो कालिदास का नाम पूरे भारतीय इतिहास में केवल और केवल एक अभिलेख में मिलता है। वह कौन सा अभिलेख है? वह आपका है ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय का, जिसे लिखा है रविकीर्ति ने, ठीक है, यह जिसे वह प्रशस्त ग्रंथ कहता है। इस अभिलेख में, अभिलेख में तीन महत्वपूर्ण शब्दों का उल्लेख मिलता है। इस अभिलेख में तीन महत्वपूर्ण शब्दों का उल्लेख मिलता है, जो आपका है मंत्र शक्ति, प्रभु शक्ति और उत्साह शक्ति। मंत्र शक्ति, प्रभु शक्ति और उत्साह शक्ति नामक तीन महत्वपूर्ण अमर शब्दों का उल्लेख इसी अभिलेख में मिलता है। और इसी अभिलेख में कालिदास और भारवी का नाम पहली बार मिलता है। और दूसरी बात, इसी अभिलेख में एकमात्र यही भारतीय इतिहास का अभिलेख है जिसमें महाभारत युद्ध की तिथि इकतीस सौ एक ईसा पूर्व मिलती है। महाभारत युद्ध की तिथि इकतीस सौ एक ईसा पूर्व मिलती है। जबकि अभिलेखों में, अभिलेखों में अगर देखा जाए तो अभिलेखों में गुप्त काल का एक अभिलेख है जिसका नाम है कुलाई, कुलाई कुरय। गुप्त काल में गुप्तकालीन अभिलेख है जो गुप्त के, गुप्तों के समय का है। यह है कुलाई कुरय अभिलेख। इस अभिलेख में पहली बार एक लाख श्लोकों वाले महाभारत का उल्लेख मिलता है। इस अभिलेख में पहली बार एक लाख श्लोकों वाले महाभारत का उल्लेख मिलता है। तो हमने कहा कि जैसा कि बेसिकली अगर हम मान लें कि महाभारत युद्ध इकतीस सौ एक ईसा पूर्व में हुआ है, तब तो निश्चित तौर से हड़प्पा जो इस महाभारत का युद्ध का समय है वो तो हड़प्पा काल पर जा रहा है, वह हड़प्पा काल में जा रहा है। और जो महाकाव्यकालीन संस्कृति है वह संस्कृति कब की है? उत्तर वैदिक काल की है। तो इसका मतलब यह हो सकता है कि महाभारत युद्ध पहले हुआ है और जो महाभारत युद्ध के बारे में जो ग्रंथ लिखे गए हैं उसके बारे में जो ऐतिहासिक जानकारियाँ दी गई हैं वह बाद में लिखी गई हैं। इसीलिए रामायण और महाभारत के ग्रंथ जब लिखे गए, ठीक है, जब लिखे गए तो निश्चित तौर से हो सकता है कि इससे बहुत पूर्व ही यह घटनाएँ घटित हो चुकी होंगी, इसी के बाद यह यह ग्रंथ लिखे गए होंगे। क्योंकि जो जीवनचर्या, जो way of life, way of pattern, एक लाइफ पैटर्न, एक डेवलिंग सिस्टम, जो जीवन शैली रहन सहन की पद्धति है और जो उनका टेक्निकल एस्पेक्ट है, जो तत्कालीन मानव के रहन सहन का तकनीकी पक्ष है, यह पक्ष निश्चित तौर से इन ग्रंथों में उल्लिखित उल्लिखित इतिहास को उत्तर वैदिक कालीन इतिहास सिद्ध करता है। इसीलिए इसे हम उत्तर वैदिक काल के के इतिहास के स्रोत के रूप में रामायण और महाभारत का उल्लेख करते हैं। ठीक है, तो हालांकि अभी भी यह मूट पॉइंटेड है कि दोनों के बीच में सामंजस्य कितना है क्या नहीं है। ओवरऑल चूँकि महाभारत रामायण से पुराना, चूँकि रामायण महाभारत से पुराना है, क्योंकि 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 आ, क्योंकि महाभारत में रामायण का उल्लेख मिलता है, इससे पता चलता है कि रामायण पह, घटना पहले हुई है और महाभारत की घटना बाद में हुई है। राम महाभारत शब्द जो है वह पहली बार पहली बार पहली बार महाभारत के नारायणी खंड में आता है। महाभारत शब्द पहली बार महाभारत जो लिखा गया है उसके नारायणी खंड में आता है, क्योंकि याद होगा आपको महाभारत शब्द जो है बाद में आता है। पहले आपका जय संहिता आता है, फिर भारत आता है, फिर महाभारत आता है। अभी हम उसकी चर्चा आगे करेंगे। जहाँ तक रामायण की बात है, रामायण भारत के प्राचीनतम ग्रंथों में से एक ग्रंथ है, जिसकी रचना मुख्यतः माना जाता है कि वाल्मीकि जी ने किया। और वाल्मीकि जी के बारे में कहा जाता है उनका मूल नाम रत्नाकर था, जो प्रारंभ में राबड़ी करते थे, डाकू थे, लेकिन बाद में चल के अच्छी संगत में आने के बाद ब्रह्म आदि के परिवेश में अपने आप को निमग्न करने के बाद, ईश्वरीय चित्त में अपने आप को समर्पित करने के बाद उन्होंने यह महान ग्रंथ लिखा रामायण, जिसका मूल नाम है श्रीमद् वाल्मीकि रामायण, जिसका मूल नाम है श्रीमद् वाल्मीकि रामायण, जो सात खंड और 645 सर्गों में और जिसमें कुल मिलाकर चौबीस हज़ार श्लोक मिलते हैं। चौबीस हज़ार श्लोक होने के कारण ही इसे चतुर्वी चतुर्विंशति संहिता चतुर्विंशति संहिता भी कहते हैं। रामायण को अनेक नामों से जाना जाता है। रामायण को दशानन वध के नाम से जानते हैं, इसे पौलस्त्य वध के नाम से भी जानते हैं। इसे पौलस्त्य वध, क्योंकि आपको पता होगा रावण जो है वह पौलस्त्य कुल का था, इसीलिए पौलस्त्य वध के नाम से भी इसे जानते हैं। यहाँ तक कि जो फिलीपींस है, फिलीपींस में फिलीपींस में इसका नाम मा, इसका नाम महारादिया लावना कहा जाता है। महारादिया लावना या महारादिया लावना, इसका मतलब होता है रावण वध। तो फिलीपींस फिलीपींस में हम इसे फिलीपींस में हम इसे मुख्यतः इस नाम से भी फिलीपींस में हम इसे मुख्यतः इस नाम से भी जानते हैं।
ठीक है, फिलीपींस में हम इसे मुख्य नाम, इस नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो महारा दिया लावना। आगे चल के अन्य परंपराओं में भी, अन्य संस्कृतियों में भी इसके अनुवाद किए गए। इसके कथानक को आधार बना के बहुत सारे ग्रंथों की रचना हुई। इनमें मुख्यतः तमिल रामायण जिसे कहते हैं वह कंबन ने लिखा है, जिसे का नाम तमिल रामायण है। इसी तरह इस रामायण का आगे चल के मध्यकाल में तुलसीदास ने अवधी भाषा में श्री रामचरितमानस के नाम पे फिर से इसकी रचना, इसकी पुनर्रचना किया। और एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि श्री रामचरितमानस जो तुलसीदास जी द्वारा लिखा गया, इसमें कहीं भी बड़े स का प्रयोग नहीं हुआ है, इसमें हर जगह छोटे स का प्रयोग हुआ है। यह मुख्यतः अवधी भाषा में लिखा गया है और इसे, इसे उत्तर भारत का, इसे उत्तर भारत का बाइबिल भी कहते हैं। इसे उत्तर भारत का बाइबिल भी कहते हैं। तो रामायण रामचरितमानस को उत्तर याद रखिएगा, अगर, अगर दोनों ऑप्शन हो जाए रामचरितमानस और रामायण, तो याद रखिएगा रामचरितमानस को कहा जाता है, रामायण को नहीं। रामचरितमानस जो तुलसीदास जी ने लिखा है उसे उत्तर भारत का बाइबिल कहते हैं। ठीक है, रामचरितमानस को उत्तर भारत का बाइबिल भी कहते हैं। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में इस पर महत्वपूर्ण काम किया है आर सी दत्त ने, जिन्होंने किताब लिखा है the Ramayana and the Mahabharata. The Ramayana and the Mahabharata नामक ग्रंथ लिखा है आर सी दत्ता ने, इस पर महत्वपूर्ण कार्य किया है। जहाँ तक इसके फारसी अनुवाद का कंसर्न है तो यह सबसे मुगल काल में अकबर के समय में इसे अब्दुल कादिर बदायूनी ने इसका फारसी अनुवाद किया, जबकि शाहजहाँ के काल में इसका फारसी अनुवाद किया इब्न इब्न हर करण। तो इब्न हर करण जो हैं यह शाहजहाँ के काल के हैं और बदायूनी जो हैं मुख्यतः बदायूनी इसीलिए बड़ा दुखी होता है और बदायूनी कहता है, बदायूनी को जब, जब हिंदू देवताओं का नाम बार बार लिखना पड़ा तो बहुत दुखी होता है। वो कहता है कि, कि मुझे, मुझे इन काफी, इन हिंदू काफिरों का नाम लिखना पड़ रहा है, अब भगवान ही जाने मुझे अभी, अल्लाह ही जाने कि मुझे अभी कौन-कौन से और दुख देखना है। ठीक है, तो बहुत दुखी होकर कहता है कि मुझे, हाँ, मुझे अपने हाथों से हिंदू काफिरों का नाम लिखना पड़ रहा है, अभी अल्लाह ही जानता है कि अभी और कौन-कौन से दिन देखना होगा। हम्म, तो इसका उल्लेख वह करता है। रामायण के संदर्भ में मैंने चर्चा किया कि रामायण का जो कथानक है वह कथानक मुख्यतः मिथिला या विदेह से संबंधित है।
और एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि जो विदेह का राज्य था जहाँ पे सीता जी थी, और दूसरा संबंध है आपका अयोध्या से, तो कहा जाता है कि जो विदेह में या मिथिला में जितने भी राजा होते थे उनकी उपाधि होती थी जनक। तो जनक क्या है? जनक एक उपाधि है, याद रखिएगा, जनक एक उपाधि है, ठीक है, जनक एक <clears throat> उपाधि है। और जितने भी राजा विदेह में हुए सबको, ठीक है, सबको मुख्यतः जनक कहा जाता है। इसलिए सीता जी के जो पिताजी थे उनका मूल नाम है सीरध्वज, उनका मूल नाम है सीरध्वज, उनका मूल नाम है सीरध्वज, ठीक है। जबकि जनक क्या है? जनक उनकी उपाधि है। ये भी जान लीजिए, जो भगवान रामचंद्र ने जिस धनुष का प्रयोग करते थे उसका नाम होता सारंग, और लेकिन जो धनुष स्वयंवर प्रथा में तोड़ा गया था उसका नाम था पिनाक, उसका नाम था पिनाक। और याद रखिएगा यहीं पे कि स्वयंवर प्रथा का भारतीय इतिहास में प्राचीनतम अभिलेखिक वर्णन, स्वयंवर प्रथा का भारतीय इतिहास में प्राचीनतम अभिलेखिक वर्णन जूनागढ़ लेख या गिरनार अभिलेख में मिलता है, जो कि रुद्रदामन का है। तो रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में भारतीय इतिहास में पहली बार स्वयंवर प्रथा का अभिलेखिक वर्णन मिलता है, ठीक है। साहित्यिक ग्रंथों में बहुत मिला है, लेकिन अभिलेखों में पहली बार यहीं पे मिलता है। अगला समझिएगा महत्वपूर्ण शब्द जो सीता है, सीता शब्द भी बहुत ही ऐतिहासिक रहा है भारतीय इतिहास परंपरा में, और कई बार पूछा भी जाता है कि सीता क्या है। सीता के संदर्भ में समझिएगा महत्वपूर्ण तथ्य क्या है। सीता का अगर प्रारंभिक उल्लेख देखें तो एक, एक तो हो गया आपका सीता जी का उल्लेख जो अयोध्या के राम से संबंधित है, मिथिला की है, विदेह की है, इसलिए विदेह दत्ता हैं, ठीक है। तो एक तो सीता जी आपका भगवान राम से संबंधित हैं, राम और अयोध्या और मथुरा और मिथिला से संबंधित हैं, ये ऐतिहासिक व्यक्तित्व हैं। दूसरा जो सीता है, सीत-, सीता को वैदिक काल में समझिएगा, वैदिक काल में जो हल से बनी नालियाँ होती थी, हल से बनी जो नालियाँ होती थी उनको कहा गया सीता। हल से बनी नालियाँ, हल से बनी नालियाँ कहलाती थी सीता। या देखिएगा, हल से बनी नालियाँ सीता कहलाती थी। और भारतीय इतिहास में जो हल की नालियों का पहली बार साक्ष्य मिलता है वह कहाँ से मिलता है? कालीबंगा से। कालीबंगा से, से एक ही खेत में दो फसल बोने का साक्ष्य मिलता है। और यहीं पे जो नाली का सा-, वो जो हल से बना हुआ जो कुंड होती है नाली, जैसे एक बार जुताई के बाद जो बनता है, इसका भी उल्लेख कहाँ मिलता है? कालीबंगा से। तो कालीबंगा से वहाँ मिलता है। दूसरा समझिएगा, तीसरी सीता जो है, सीता मौर्य काल तक आते आते सीता एक कर के रूप में प्राप्त होती हैं। तो जो मौर्य काल में जो राजकीय भूमि होता था, मौर्य काल में राजकीय भूमि, तो मौर्य काल में राजकीय भूमि से प्राप्त जो कर होता था इसे कहते थे सीता। मौर्य काल में राजकीय भूमि से प्राप्त कर को कहते हैं सीता, और इसके संग्रह का उत्तरदायित्व होता था सीताध्यक्ष को, सीताध्यक्ष, ठीक है। और राजपूत काल तक आते आते, राजपूत काल तक आते आते, ठीक है, एक राजपूत शासक महत्वपूर्ण हैं, उनका नाम है उपेंद्र। राजपूत राजा उपेंद्र के दरबार में, दरबार में सीता नामक, दरबार में सीता नामक एक प्रसिद्ध कवित्री रहती थी। किसके दरबार में? उपेंद्र, राजा उपेंद्र के दरबार में सीता नाम की एक प्रमुख या फेमस कवित्री रहती थी, जिनका उल्लेख हमको प्राप्त होता है। तो कुल मिला के सीता के संदर्भ में ये महत्वपूर्ण तथ्य आपको प्राप्त होते हैं। ये तो आपके महत्वपूर्ण तथ्य रहे हैं आपके रामायण के संदर्भ में, ठीक है, रामायण संदर्भ। अब हम आते हैं महाभारत पे। अच्छा, एक दो और संदर्भ समझिएगा महाभारत के आने से पहले। एक ग्रंथ बड़ा फेमस लिखा गया है, वह लिखा है धनंजय श्रुतकीर्ति ने। वह ग्रंथ लिखा है धनंजय श्रुतकीर्ति ने। धनंजय श्रुतकीर्ति का ग्रंथ है, उसका नाम है राघव पांडवीय, ठीक है, उसका नाम है राघव पांडवीय। तो जो राघव पांडवीय ग्रंथ है धनंजय श्रुतकीर्ति का, और इसी नाम से आगे ग्रंथ लिखा है दामोदर झा ने भी, धनंजय श्रुतकीर्ति और दामोदर झा ने लिखा है। इस ग्रंथ की क्या खासियत है राघव पांडवी की? देखिए, राघव मतलब हो गया रघुवंशी, मतलब हो गया अयोध्या का इतिहास, और पांडवी मतलब पांडवों का इतिहास। यह किताब की खासियत है कि इसे बाएं तरफ से खोलने पर पहले जो प-, पहला जो पेज है वह रामायण लिखा गया है, दूसरा पेज इसका महाभारत है, तीसरा पेज फिर रामायण है, चौथा पेज फिर महाभारत है। मतलब बाएं से खोलने पे रामायण और दाएं से खोलने पे महाभारत है। यह ग्रंथ का क्या नाम है? राघव पांडवीय। इस ग्रंथ का नाम है राघव पांडवी, जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है, ठीक है, जो, जो कि जो एक ही ग्रंथ में दोनों के कथानक हमें प्राप्त होते हैं। और आगे समझिएगा एक दो अन्य तथ्य कि रामायण को बांग्ला में जो अनुवाद लिखा, अनुवाद किया गया है आपका बांग्ला भाषा में, वह बांग्ला भाषा में इसका अनुवाद हुआ है कृत्तिवास के द्वारा। कृत्तिवास ने जो बांग्ला रामायण लिखा है, जिसे कहते हैं कृत्तिवास रामायण, वो रामायण उसे बंगला का बाइबिल भी कहते हैं। तो कृत्तिवास के रामायण को बंगला का बाइबिल कहते हैं। कृत्तिवास के रामायण को बंगला का बाइबिल भी कहते हैं। और रामायण के जो पहली बार कथानक, ये समझिएगा, रामायण का जो प्राथमिक दृश्यांकन मिलता है मंदिरों में, वह पहला मंदिर आपका है नचना कुठार का मंदिर, नचना कुठार का पार्वती मंदिर।
जो नचना कुठार में पार्वती मंदिर है, ठीक है, नचना कुठार का जो पार्वती मंदिर है, इस मंदिर में पहली बार रामायण के कथानकों का दृश्यांकन प्राप्त होता है। और इसके बाद अगर विश्व परिप्रेक्ष्य में देखें तो जो वैष्णव धर्म का विश्व का सबसे बड़ा मंदिर है, जिसका जो कंबो जो आपका अंकोरवाट का मंदिर है, ठीक है, तो जो अंकोरवाट का मंदिर है, इस मंदिर के दीवारों पर भी रामायण और महाभारत दोनों के कथानक का दृश्यांकन मिलता है, ठीक है। तो आपका कंबोडिया का जो अंकोरवाट मंदिर है, जो विश्व जो विश्व का वैष्णव धर्म का सबसे बड़ा मंदिर माना जाता है, विशाल मंदिर माना जाता है, इस मंदिर के दीवारों पर भी आपके रामायण और महाभारत के कथानक देखे जा सकते हैं। महाभारत के संदर्भ में कहा जाता है जो महाभारत महाभारत का कंसर्न है, महा
सर ये जो दशावत बताए हैं वो दसवंत।
दसवंत, एक सेकेंड, महाभारत के कंसर्न में हम देखते हैं कि महाभारत शब्द का पहली बार उल्लेख, महाभारत शब्द का पहली बार उल्लेख इसी के नारायणी खंड में मिलता है। महाभारत शब्द का पहली बार उल्लेख वह महाभारत के ही नारायणी खंड में पहली बार इसका उल्लेख में मिलता है। और इसके बारे में जो जानकारी मिलती है इसके संदर्भ में कहा जाता है कि इसको प्रारंभ में इसका नाम था जय संहिता। जब इसमें अट्ठासी सौ श्लोक थे, जब इसमें अट्ठासी सौ श्लोक थे तब इसका नाम जय संहिता था। जब इसमें श्लोकों की संख्या आगे बढ़कर चौबीस हज़ार हुई तब इसका नाम हुआ भारत। और जब आगे चलकर इसमें एक लाख श्लोक हुए तो इसका नाम हो गया आपका महाभारत। तो इसे इसे एक लाख श्लोक के कारण इसे सहस्र संहिता भी कहते हैं। एक लाख श्लोक होने के कारण इसे सहस्र संहिता भी कहते हैं। दूसरी बात, इसे ग्रंथराज भी कहते हैं। और चूंकि भारत का सबसे बड़ा ग्रंथ है, ठीक है, तो इसलिए इसे भारत का विश्वकोश भी कहते हैं, विश्वकोश भी कहते हैं। और दूसरी बात, इसे कार्ष्ण वेद और पंचम वेद भी कहते हैं। इसे कार्ष्ण वेद और पंचम वेद भी कहते हैं। महाभारत में कुल अठारह पर्व मिलते हैं और उसमें एक परिशिष्ट, एक अपेंडिक्स जोड़ा गया है जिसका नाम है हरिवंश पुराण। तो महाभारत का भाग है आपका, जिसमें से अठारह पर्वों में शांति पर्व सबसे बड़ा पर्व है। और इसका जो छठा पर्व है, इसका जो छठा पर्व है जिसे कहते हैं आपका भीष्म पर्व, इसका छठा पर्व है आपका भीष्म पर्व। इसी भीष्म पर्व में कई बार पूछा गया किस पर्व में, छठे, छठे पर्व में भगवत गीता, का आख्यान मिलता है। तो गीता जो है वह महाभारत के भीष्म पर्व या छठे पर्व में प्राप्त होता है, भीष्म पर्व में प्राप्त होता है। महाभारत के बारे में कहा था, देखिए पांचवा वेद मैंने चर्चा किया, पांचवा वेद जो है इसे काष्ठ वेद और पंचम वेद भी कहते हैं, जबकि अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं जो भारतीय इतिहास के जिन्हें पांचवा वेद कहते हैं, जिनमें एक महत्वपूर्ण ग्रंथ आपका है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र को भी पांचवा वेद कहते हैं। इतिहास और पुराण को छांदोग्य उपनिषद में पांचवा वेद कहा गया है। इतिहास और पुराण को छांदोग्य उपनिषद में पांचवा वेद कहा गया है। इसी तरह जो आपका तिरुवल्लुवर का ग्रंथ है, ठीक है, जो कुरल, कुरल को भी तमिल ग्रंथ जो है, इस ग्रंथ को भी आपका पांचवा वेद कहते हैं। इसी तरह जो शेखर ने चोल काल का एक ग्रंथ लिखा है, उसका नाम है तिरुतोंडपुरम। यह जो ग्रंथ है यह चोलों के काल का पांचवा वेद माना जाता है। इसी तरह जो भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र लिखा है, भरत मुनि का नाट्यशास्त्र, उसे भी पांचवा वेद कहा जाता है। भरत मुनि का नाट्यशास्त्र भी पांचवा वेद कहलाता है, जबकि व्याकरण को छांदोग्य उपनिषद में वेदों का वेद कहा गया है, जबकि व्याकरण को छांदोग्य उपनिषद में वेदों का वेद भी कहा गया है। अगला समझिएगा कि जो महाभारत का कंसर्न है, महाभारत को कहा था कि महाभारत को लिखने का श्रेय दिया गया है वेदव्यास को, और वेदव्यास जी का चूंकि जन्म द्वीप में हुआ था, इसीलिए इनका एक नाम हो गया कृष्ण द्वैपायन। कहा जाता है कि जो अगर 18 पर्वों की बात किया जाए तो हो सकता है कि पूरा पर्व एक साथ न लिखा गया हो, और बल्कि यह महाभारत एक परंपरा के रूप में लिख, लिखा जाता रहा हो, और आगे चल के इसे अन्य लोगों ने, अन्य लोगों ने वेदव्यास या कृष्ण द्वैपायन समूह के ऋषियों ने इसमें भाग लिया और उसको उन्होंने लिखना शुरू किया, और आगे चलकर यह अपनी पूर्णता को जब जाके प्राप्त हुआ, जैसे कि पुराण अनेक समय पे लिखे गए हैं। ओवरऑल कहा जाता है कि या मे भी हो, भी हो सकता है कृष्ण द्वैपायन ने अकेले ही लिखा हो। तो वेदव्यास जो हैं, वेदव्यास के बारे में कहा था कि वेदव्यास ने सबसे पहले महाभारत को अपने पुत्र शुक और चार शिष्यों को सुनाया था। तो शुक, सुमंतु, जैमिनी, पैल और वैशंपायन, ये जो पांच प्रमुख व्यक्ति हैं, यही प्रथम पांच व्यक्ति हैं जिन्हें महाभारत सुनाया गया है। इसी तरह अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथ देखिए। दूसरा महत्वपूर्ण तथ्य है कि हर्षचरित को, हर्षचरित को, को बाणभट्ट के भाई, बाणभट्ट के भाई श्यामल ने, बाणभट्ट के भाई श्यामल ने द्वितीय महाभारत कहा है।
द्वितीय महाभारत कहा है। हर्षचरित को द्वितीय महाभारत किसने कहा है? श्यामल ने। श्यामल जो है बाणभट्ट के भाई हैं और श्यामल के इच्छा पर, श्यामल के कहने पर ही, क्योंकि श्यामल को हर्षवर्धन का इतिहास जानना था, तो श्यामल के कहने पर ही बाणभट्ट ने बाणभट्ट ने हर्षचरित लिखा है। श्यामल के कहने पर ही बाणभट्ट ने हर्षचरित लिखा है, याद रखिएगा। श्यामल के कहने पर इन्होंने यह ग्रंथ लिखा गया है। और इनका दूसरा जो फेमस ग्रंथ है कादम्बरी। कादम्बरी का मतलब होता है मदिरा, और कादम्बरी को पूरा किया है उनके पुत्र भूषण भट्ट ने। कादम्बरी को पूरा किया उनके पुत्र भूषण भट्ट ने। तो हर्षचरित को द्वितीय महाभारत कहा जाता है, जबकि जबकि शाहनामा को, जिसे फिरदौसी ने लिखा है, जिसे फिरदौसी ने लिखा है, कहा जाता है कि शाहनामा को अफगानिस्तान का महाभारत कहा जाता है। अफगानिस्तान का महाभारत, ठीक है, शाहनामा को अफगानिस्तान का महाभारत कहा जाता है। कहा तो यहाँ तक जाता है कि जब जो फारसी का या फारसी का सबसे बड़ा साहित्य है जिसे शाहनामा ने लिखा, शाहनामा ने जब यह ग्रंथ लिखा तो यह ग्रंथ उन्होंने मोहम्मद <clears throat> महमूद गजनवी को उन्होंने समर्पित किया है। इस ग्रंथ को लिखते समय यह तय हुआ था कि महमूद गजनवी ने कहा था कि इसमें जितने भी जितने भी शेर होंगे प्रति शेर पर, ठीक है, प्रति शेर पर एक दिनार दिया जाएगा, प्रति शेर पर एक दिनार दिया जाएगा। और कहा जाता है कि इसमें कुल मिला के साठ हजार शेर हैं, इसमें साठ हजार शेर हैं। उस आधार पे आधार पे शाहनामा के लेखक फिरदौसी को साठ हजार दिनार, दिनार मतलब स्वर्ण मुद्रा देना चाहिए था। लेकिन कहा जाता है कि जब जब यह ग्रंथ पूरा हो गया तो यह ग्रंथ जब उन्हें सुनाने गए और उस ग्रंथ का पारितोषिक पारिश्रमिक लेने के लिए गए तो उसके बदले में क्या किया गया, उसके बदले में इनको केवल बीस हज़ार दिरहम, ठीक है, बीस हज़ार दिरहम की मुद्रा इनको की दी गई और स्वर्ण मुद्रा उनको नहीं दिया गया। जब नहीं दिया गया तो ये बहुत नाराज़ हुए, ये पूरा आग बबूला हो गए और इन्होंने बीस हज़ार दिरहम भी नहीं लिया और छोड़ के चले गए। जब ये बीस हज़ार दिरहम भी नहीं लिए, ठीक है, बीस हज़ार दिरहम भी नहीं लिए और वह छोड़ के चले गए, तो इससे नाराज़ होकर क्या किया उन्होंने जाकर, ठीक है, इसी फिरदौसी फिरदौसी की जो शाहनामा है इसमें उन्होंने एक भाग और लिख दिया, इसका एक भाग और लिख दिया और उस भाग में महमूद गजनवी की उन्होंने <clears throat> <clears throat> महमूद गजनवी को उन्होंने व्यापक आलोचना किया, ठीक है, उनकी व्यापक आलोचना किया और इतना ज़्यादा आलोचना किया कि वह जो उनका आलोचना था वह बहुत ज़्यादा पूरे ईरान, पूरे फारस में फेमस हो गया, अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान ईरान, पूरे अफगानिस्तान और ईरान में फेमस हो गया, ठीक है। अब ऐसे कंडीशन में क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा महमूद गजनवी के जो चरित्र था उसके चरित्र पे बहुत बड़ा धब्बा माने जाने लगा और अंततः कहा जाता है कि इससे नाराज़ होकर उन्होंने, ठीक है, या <clears throat> इससे नाराज़ होकर फिरदौसी, फिरदौसी राज्य को छोड़ के चले जाते हैं हिरात। हिरात में मतलब हिरात, हिरात में कुछ वो काफ़ी समय तक रहते हैं और अंतिम समय में कहा जाता है कि अंतिम समय में जब महमूद गजनवी के जो मंत्री थे, अधिकारी थे, वे लोग गए महमूद गजनवी से कहे कि जो, जो जितना पार-, पारिश्रमिक इसका तय हुआ था उतना पारिश्रमिक इनको दे दिया जाए, क्योंकि जब तक आप पारिश्रमिक नहीं देंगे तो आपके व्यक्ति, व्यक्तित्व पे बहुत बड़ा धब्बा है। और साथ ही साथ जब हम लोग राज्य या साम्राज्य के कहीं भी हिस्से में जाते हैं तो लोग वही कविता सुना सुना के हमारा मजाक उड़ाते हैं, वही कविता सुना सुना के हमारा मजाक उड़ाते हैं और इसमें हमारे साथ आपका मजाक उड़ता है, ये हमें अच्छा नहीं लगता है, इसलिए आप क्या कीजिए, आप उनको पूरा स्वर्ण मुद्रा दे दीजिए। कहा जाता है कि बाद में महमूद गजनवी को यह सलाह मशवरा समझ में आया और उन्होंने क्या किया कि साठ हज़ार दिनार फिर भिजवा दिया। लेकिन साठ हज़ार दिनार जब भिजवाया उस समय तक क्या था कि उस समय तक फिरदौसी का उस समय जनाजा जा रहा था जब ये पैसा पहुंचा उनके पास, तो बाद में उनकी पुत्री ने मना कर दिया और कहा कि मैं यह पैसा इसलिए नहीं ले सकती कि यह पैसा जो है वह आपके सुल्तान के ऊपर, बादशाह के ऊपर मेरे पिता का कर्ज होगा और वो पह-, जिंदा रहते ही वो कर्ज नहीं पूरा कर पाए और मरने के बाद भी मेरे पिताजी की वह कर्ज जो है सुल्तान कभी पूरा नहीं कर पाएंगे, इसीलिए वह मुद्रा उन्होंने स्वयं नहीं लिया और वह मुद्रा कहा था कि वह दूसरों में बांट दिया गया, लेकिन उन्होंने स्वीकार नहीं किया। तो ये आपका ये महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्रोत है। आगे समझिएगा, महाभारत जो एक लाख श्लोक वाला महाभारत है, इस, इसका पहली बार उल्लेख मिलता है गुप्त काल में। गुप्त काल का एक कुलाईकुरय लेख है। इस अभिलेख में, कुलाईकुरय अभ-, अभिलेख में पहली बार एक लाख वाले श्लोकों के महाभारत का उल्लेख अभिलेखों में मिलता है, जबकि महाभारत युद्ध की तिथि, जबकि महाभारत युद्ध की तिथि एहोल अभिलेख में प्राप्त होता है। एहोल अभिलेख जिसे, जिसे पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी रविकृत ने लिखा है। यह ले-, यह ग्रंथ जो है यह प्रशस्त ग्रंथ माना जाता है। रविकृत ने इसे प्रशस्त ग्रंथ कहा है और रविकृत ने इस ग्रंथ के बाद उन्होंने कहा कि मेरा स्थान इतिहास में वैसा ही हो गया जैसा कि कालिदास और भारवी का है। तो यही भारतीय इतिहास का एकमात्र अभिलेख है जिसमें कालिदास का उल्लेख मिलता है। भारतीय इतिहास का एकमात्र यही अभिलेख है, ऐहोल अभिलेख, जिसमें कालिदास का उल्लेख मिलता है। और इस अभिलेख में महाभारत युद्ध की तिथि इकतीस सौ एक ईसा पूर्व बताई गई है। इस अभिलेख में इसकी तिथि इकतीस सौ एक ईसा पूर्व बताई गई है। आगे समझिएगा, आगे चल के तमिल में पेरुंदेवनार ने इसे भारत बेड़वा के नाम से उल्लेखित किया, जबकि फारसी में इसे बदायूनी ने अकबर के काल में रजनामा के नाम से इसका अनुवाद किया। रजनामा का मतलब होता है युद्ध की पुस्तक। रजनामा का तात्पर्य होता है युद्ध की पुस्तक। और जब यह पुस्तक लिखा गया बदायूनी के द्वारा, इसका, इसकी प्रस्तावना बाद में अबुल फजल ने लिखी, तो इसकी प्रस्तावना लिखा अबुल फजल ने। और इस पे जो चित्रांकन हुआ है इसके ऊपर, वह चित्रांकन है दसवंत का। ये एक तीनों महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दसवंत का चित्रांकन है, प्रस्तावना लिखा है अबुल फजल ने, जबकि मूल अनुवादक इसके रहे हैं आपके बदायूनी। ठीक है, कहा जाता है कि बाद में रंगीला के समय में मोहम्मद शाह रंगीला ने क्या किया, इसे सवाई राजा जयसिंह को दान में दे दिया और तब से सवाई राजा जयसिंह के पास वहाँ से वहाँ चलाता है। सवाई राजा जयसिंह को भारतीय इतिहास में, सवाई राजा जयसिंह को भारतीय इतिहास में अश्वमेध यज्ञ करने वाला अंतिम शासक माना जाता है। सवाई राजा जयसिंह को भारतीय इतिहास में अश्वमेध यज्ञ करने वाला, अश्वमेध यज्ञ करने वाला अंतिम शासक माना जाता है और पहले शासक माना जाता है परासतनिक, परासतनिक और पुरुकुत्स। परासतनिक और पुरुकुत्स को अश्वमेध यज्ञ करने वाला पहला शासक माना जाता है। इसके बाद ऐतिहासिक काल में पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ किया, जिसका साक्ष्य हमें मिल रहा है अयोध्या अभिलेख में, जो धनदेव का अयोध्या अभिलेख है, जो भारतीय इतिहास में संस्कृत का प्रथम अभिलेख भी माना जाता है। इसके बाद समुद्रगुप्त का जो अभिलेख है, जो अश्वमेध यज्ञ है, उसके बारे में जानकारी हमें, हमें प्रयाग प्रशस्ति से नहीं होती है। याद रखिएगा, केवल समुद्रगुप्त के द्वारा प्रवर्तित सिक्के, जिसे, जिसे मुख्यतः अश्वमेध पराक्रम कहते हैं, उस अश्वमेध पराक्रम के सिक्कों में हमें समुद्रगुप्त के द्वारा अश्वमेध यज्ञ का वर्णन मिलता है। लेकिन अगर अभिलेख पूछेगा तो याद रखिएगा, समुद्रगुप्त के द्वारा अश्वमेध यज्ञ करने का उल्लेख कहाँ मिलता है? वह मिलता है आपका, एक तो मिलता है स्कंदगुप्त के भीतरी अभिलेख में, एक तो मिलता है स्कंदगुप्त के भीतरी अभिलेख में, और दूसरा आपको कहाँ मिलता है? दूसरा आपको मिलता है वह है प्रभावती गुप्ता के रिद्धपुर ताम्रपत्र लेख में, प्रभावती गुप्ता के रिद्धपुर ताम्रपत्र लेख में, और ठीक है, और भीतरी अभिलेख में यह पता चलता है कि समुद्रगुप्त ने अश्वमेध यज्ञ किया था। इसके बाद इसके बाद वाकाटक शासक प्रवर सेन प्रवर सेन ने चार अश्वमेध यज्ञ किया है, जबकि कदम्ब के शासक मयूर शर्मन ने सत्रह अश्वमेध यज्ञ किया है। भारतीय इतिहास में किसी एक पर्टिकुलर शासक के द्वारा अश्वमेध किए जाने की सर्वाधिक संख्या किसकी है? मयूर शर्मन की। कदम वंश के शासक हैं मयूर शर्मन, और जबकि भारशिव नाग जो शासक हैं उन लोगों ने दस अश्वमेध यज्ञ किया है। और भारतीय इतिहास का सबसे अंतिम शासक आपके सवाई राजा जयसिंह हैं, जिन्होंने कुल अंतिम अश्वमेध यज्ञ किया है। इसके बाद से अश्वमेध यज्ञ की परंपरा के बारे में हमें कोई जानकारी फिर से प्राप्त नहीं होती है। दूसरा बात देखिएगा, जो छत्तीसगढ़ का एक पांडवानी कला है, छत्तीसगढ़ का जो एक पांडवानी, ठीक है, पांडवानी गायन शैली है, इस पांडवानी गायन शैली में मुख्य मुख्यतः पांडवों का इतिहास और महाभारत के कथानकों को गाया जाता है। ठीक है, महाभारत के कथानकों को गाया जाता है। और हमने पहले चर्चा किया कि महाभारत के जो दृश्यांकन हैं वह कंबोडिया के अंकोरवाट मंदिर पे रामायण और महाभारत दोनों के चित्रांकन हमको हमको प्राप्त होते हैं। तो कुल मिला के महाभारत और रामायण के संदर्भ में जो हमें ऐतिहासिक जानकारियाँ मिलती हैं वह जानकारियाँ मुख्यतः उत्तर वैदिक कालीन की मानी जाती हैं। तो इस प्रकार जो एपिक एरा की बात है, यह एपिक एरा मुख्यतः लेटर लेटर वैदिक एरा के इतिहास, उसकी संस्कृति, उसके सामाजिक जीवन के बारे में हमें मुख्यतः जानकारी प्रदान करता है। अच्छा, महाभारत के संदर्भ में एक अन्य महत्वपूर्ण तथ्य है कि महाभारत में पंजाब वासियों पंजाब वासियों की बड़ी आलोचना की गई है और इनके बारे में वहाँ कहा गया है कि महाभारत कहा था कि जो पंजाब के लोग हैं, ठीक है, पंजाब की स्त्रियों के बारे में कहा गया कि पंजाब की जो स्त्रियां हैं वे पुरुषों के साथ पुरुषों के साथ मदिरा पान करती हैं, नाचती हैं, गाती हैं और मदिरा की अवस्था में मदमस्त होने के बाद अपने कपड़े तक उतार देती हैं। इसका उल्लेख कहाँ मिलता है? इसका उल्लेख हमको मिल रहा है वर्ण पर्व में। तो वर्ण पर्व में हमें हमें यहाँ के महिलाओं के चारित्रिक पतन का उल्लेख मिलता है, जबकि महाभारत में एक अन्य जगह पर पर यहाँ के पंजाब के पुरुषों पंजाब के पुरुषों के चारित्रिक पतन का उल्लेख करते हुए कहा गया है कि इनका इतना यहाँ तक चारित्रिक पतन हो गया है कि ये अपने माताओं तक का आदर नहीं करते। ये कहते हैं कि ये लोग इतने ज़्यादा इनका पतन हो गया है कि ये लोग माताओं तक का अपने आदर नहीं करते हैं। तो ये हमें दोनों कथानक आपके मुख्यतः महाभारत के संदर्भ में मिलते हैं। यह भी महत्वपूर्ण तथ्य है।